किसी भी वनडे एग्जाम में जब आप मैथ्स की तैयारी कर रहे होते हैं तो वहाँ पर पहाड़ों का एक अपना महत्व होता है, एक अपना इंपॉर्टेंस होती है कि अगर table नहीं याद है तो कई बार कैलकुलेशन में गुणा करना, डिवीजन करना, ये सब क्या हो जाता है, बड़ा कठिन हो जाता है। तो मैं आज आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ, जी हाँ ध्यान से सुनिएगा, मैं बोल रहा हूँ कि मैं आज आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ कि जिससे आप एक से सौ तक के पहाड़े दो सेकंड से भी समय में आप आराम से कर सकोगे, याद हो जाएंगे आपको ये पहाड़े। आपको मतलब फिर ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि अगर किसी ने पूछ दिया तेईस अट्ठे कितना होता है तो सोच में पड़ गए अरे भाई साहब तेईस अट्ठे कितना होता है। तो आज मैं आपको वो फंडा बताने वाला हूं कि एक से सौ तक पहाड़े आप दो सेकंड में, तीन सेकंड में, पांच सेकंड में मैक्सिमम आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं याद होने के साथ साथ। अब मेरी एक चीज को समझिएगा कि हमारे पास सब कुछ जो चीज है ना वो वैदिक मैथ में अपने पास ऑलरेडी दी हुई है, मैं उसी से निकाल कर आपको पढ़ा रहा हूं कि वैदिक मैथ से आप ये समझ सकोगे कि एक से सौ तक के पहाड़ों को याद करना कितना आसान है, जिसको हम लोग लेकर आज तक इतना बड़ा मतलब भ्रम में रहते थे कि याद करने में अरे बाप रे बाप इतनी तकलीफ। ऐसा कुछ नहीं होगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, मेरे साथ जुड़े रहिएगा, एक एक चीज आपको समझ में आ जाएगी। देखिए मैं आपको कुछ चीजें यहां पर समझाता हूं। जैसे मैंने यहां पर लिखा कि अगर मैं सत्रह के पहाड़े की बात करता हूं, ज्यादातर देखा है कि सत्रह, उन्नीस और तिहत्तर ये सब पहाड़े ऐसे होते हैं जो नहीं याद होते। मान लीजिए आपसे किसी ने कह दिया भाई बता दो सत्रह अट्ठे कितना होता है, अब कुछ बच्चे फंस गए, अरे यार सत्रह अट्ठे क्या है, गुणा कर रहे हैं कि सत्रह अट्ठे क्या होगा। तो देखिए सत्रह का table yaad karne ka trick क्या है, सत्रह में दो अंक होते हैं, कौन कौन से, एक और सात। सत्रह में कौन कौन से दो अंक हैं, एक और सात। यहां पर मैं इसको रफ कर देता हूं, एक और सात दो अंक हैं सत्रह में। तो मैंने क्या किया कि एक और सात में एक का पहाड़ा दस तक लिख लिया। एक का पहाड़ा तो सबको याद है ना कि एक दूनी दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, और सात का जो पहाड़ा है उसको पूरे दस बार लिख लिया कि सात एकम सात दूनी चौदह, सात एक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पना पैंतीस, सात छंग बयालीस, पूरा दस बार। अब हमें क्या करना है, अगर सत्रह का पहाड़ा याद रखना है या नहीं याद रखना है तो कैसे बन सकता है इसको भी समझिएगा। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जब आप बीस से आप कोई बीच बीच से पहाड़े पूछे तो कैसे जवाब दोगे। मैंने क्या किया कि इस सत्रह जैसे शुरुआत करनी है तो इसका एक अंक लिख दिया यहां पर सात और इसका एक अंक लिख लिया ये एक, तो सत्रह एकम सत्रह। अब जब इसको लिखना है तो क्या करेंगे, इस वाले हिस्से से एक अंक लिखा यानी कि चौदह में से चार लिखा और बाकी जो एक है उसको इसमें जोड़कर यहां लिख दिया तीन, तो सत्रह दूनी चौंतीस। देखो यहां पर एक लिखेंगे और ये दो इसमें ऐड करके जोड़ देंगे तो तीन और दो पांच इक्यावन बन गया। यहां पर एक अंक लिखेंगे, इसको यहां ऐड करके चार और दो छह ये हो गया और आठ यहां पर हो गया। अब देखो इसमें पांच का पांच ये लिखा, पांच को तीन में जोड़ा आठ ये लिख दिया पचासी, सत्रह अपना पचासी। फिर दो ये लिख दिया, चार को इसमें जोड़ा छह चार दस ये लिख दिया, सत्रह छके एक सौ दो। फिर नौ यहां पे लिखा, सात इसमें जोड़ कर लिख दिया, सात चार ग्यारह, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, छह ये लिख दिया, पांच को इसमें जोड़ दिया, आठ पांच तेरह ये लिख दिया, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, तीन यहां पे लिख दिया, नौ इसमें जोड़ा तो नौ और छह पंद्रह, सत्रह अट्ठे एक सौ तिरपन, सत्रह नौ एक सौ तिरपन और जीरो यहां लिख लिया, सात इसमें जोड़कर सत्रह यहां लिख दिया, सत्रह दयाम एक सौ सत्तर।
ये तरीका है पहाड़े लिखने का और याद करने का। सबसे बेहतरीन यूट्यूब पे आज तक इसको किसी ने नहीं पढ़ा है। मैं आपको सिखा रहा हूं चीजों को समझना कि पहाड़े कैसे याद हो सकते हैं। अब जरूरी नहीं कि आपको अगर कोई table लिखना है तो आपको ये पूरा याद करना पड़ा। आपसे किसी ने पूछा भाई अरे बताओ भाई सत्रह सत्ते कितना होता है, अब table नहीं याद है, बाप रे बाप क्या करें। कोई बात नहीं, table नहीं याद है। एक सत्ते कितना होता है, सात, ये पता है? बोले हाँ सर पता है। मैंने कहा सात सत्ते कितना होता है, उनचास, ये पता है? बोले हाँ सर पता है। मैंने कहा यहां से एक अंक लिखो, इसको यहां जोड़ कर लिख दो एक सौ उन्नीस। नहीं समझ में आया, मैं आपको फिर बताऊंगा। जैसे किसी ने पूछ दिया आपसे बताइए उन्नीस अट्ठे कितना होता है, अब पता ही नहीं उन्नीस का पहाड़ा क्या होता है, या तो आठ का पता हो, आठ का पता है तो पहाड़ा पढ़ोगे। अब मैंने क्या बोला कि उन्नीस में दो अंक हैं, एक और नौ, नौ का आठ बार लिखोगे तो नौ अट्ठे बहत्तर होता है और एक को आठ बार लिखोगे तो आठ ही होता है। मैंने क्या बोला, इधर से एक अंक लिखिए, यहां से एक अंक दो लिखा, इसको इसमें जोड़कर आठ सात पंद्रह, उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन हो गया। हो गया सवाल खत्म। बात समझ में आई। अभी तो छोटे छोटे पहाड़े थे। मान लीजिए किसी ने पूछ दिया भाई बताओ तिहत्तर अट्ठे कितना होता है। अभी मैं आपको सवाल पर भी लेके चलूंगा, आप एक से सौ तक किसी भी पहाड़े को बड़ी आसानी से यहां पर लिख सकते हो। मैंने बोला अगर आपसे कि भाई आगे तिरानवे का पहाड़ा लिख दो, अब क्या करेंगे बच्चे, तिरानवे का पहाड़ा तो आता नहीं है, तो आराम से कैसे लिख सकते हो इस चीज को समझना। किसी ने पूछा तिहत्तर अट्ठे कितना होता है, अब नहीं आ रहा है तिहत्तर अट्ठे कितना होता है, तो तीन अट्ठे कितना होगा चौबीस, चौबीस लिख लो, और सात अट्ठे कितना होगा छप्पन, छप्पन लिख लो। यहां से एक अंक ही लिखना है, इसको इसमें जोड़ दो तो छप्पन और दो अट्ठावन हो जाएगा और चार यहां पे लिखा है, यानी कि आपसे अगर कोई पूछा है कि तिहत्तर अट्ठे कितना होगा तो आप खट से आंसर दे दोगे सर जी पांच सौ चौरासी हो गया। बात समझे। अभी किसी ने पूछा तिरानवे का पहाड़ा सुना दो, या पूछ दिया कि तिरानवे गुणे नौ कितना होता है, अब लो नहीं आ रहा है भाई, तो नौ गुणे तीन सत्ताईस, नौ गुणे नौ इक्यासी, यहां से एक अंक रखो, इसको इसमें जोड़ दो तिरासी, यानी कि आप जब तिरानवे में नौ का गुणा करोगे तो क्या मिलेगा आपको आठ सौ सैंतीस। अब इससे आप पहाड़े लिख भी सकते हो, जैसे तिरानवे का पहाड़ा मान लो सपोज करो लिखना है आपको, 93 का table लिखना है, तो कैसे लिखोगे 93 का table, तीन का table यहां लिख लो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन चौक तीन त्रिका नौ, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, तीन छंग अट्ठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे चौबीस, तीन नौ में सत्ताईस, तीन देहम में तीस। यहाँ पे नौ का नौ दूनी अट्ठारह, नौ तीजा सत्ताईस, नौ चौको छत्तीस, नौ पंजे में पैंतालीस, नौ छक्के चौवन, नौ सत्ते तिरसठ, नौ अट्ठे बहत्तर, नौ नौ में इक्यासी, नौ दहम में नब्बे। अब देखो पहाड़ा लिखना कैसे, आपको इधर से तो एक ही एक अंक लिखना है, तो ये तो तिरानवे हो गया, यहाँ छह लिखना है, उधर अट्ठारह थे ही, यहाँ नौ लिखना है, उधर सत्ताईस है, कोई दिक्कत नहीं, इधर दो लिखना है, इसका एक इसमें जुड़ जाएगा सैंतीस हो गया, इधर पांच लिखना है, एक इसमें जुड़ गया छियालीस हो गया, इधर आठ लिखना, एक जुड़ गया पचपन हो गया, इधर एक लिखना, तिरसठ में दो जुड़ गया पैंसठ हो गया, इधर चार लिखना, बहत्तर में दो जुड़ गया चौहत्तर हो गया, इधर सात लिखना है, दो जोड़ दिए तिरासी हो गया, इधर जीरो लिखना है, जोड़ दिए तिरानवे हो गया, नौ सौ तीस। ऐसे पूरा पहाड़ा लिख गया।
अब कुछ सवाल मैं आपके लिए इसी पहाड़े पर डिपेंड करके आपके सामने रखता हूं ताकि आप लोग उस प्रश्नों का उत्तर दें और मेरे साथ उत्तर देने रहे। जैसे किसी ने पूछा कि 19 गुणे नौ कितना है, भाई साहब पहला सवाल जैसे बोला 19 गुणे नौ, नहीं आता 19 का पहाड़ा, कोई बात नहीं। 9 का आता है, नौ नौ में इक्यासी होता है और नौ एकम नौ होता है, तो एक अंक यहां पर रखना है। आपको ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, एक अंक यहां रखना है, बाकी सबको ऐसे ही लिखना है। कैसे लिखना है इस चीज को समझना जरा। एक अंक ये लिख लिया, आठ को इसमें जोड़े, नौ आठ सत्रह, उन्नीस नौ में कितना हो गया एक सौ इकहत्तर। अट्ठाईस गुणे पांच किसी ने पूछा तो पांच अट्ठे चालीस होता है और पांच दूनी दस होता है, बात सभी लोग जानते हैं। जीरो का जीरो लिखिए, चार इसमें जोड़कर लिख दीजिए, एक सौ चालीस हो गया। सैंतीस गुणे आठ पूछा, नहीं पता है, सैंतीस का पहाड़ा नहीं आता, कोई बात नहीं, आठ का आता, आठ सत्ते छप्पन यहाँ पे लिख लो, हासिल हासिल वाला झंझट भी खत्म करते हैं, आठ तीन चौबीस यहाँ लिख लो, सिंगल डिजिट यहाँ इसको इसमें जोड़ दिया, चौबीस पांच उनतीस, दो सौ छियानवे हो गया। इस पर देखा सात यहाँ इक्कीस, सात चौको अट्ठाईस, सिंगल डिजिट ये लिखेंगे, अट्ठाईस में दो जोड़ देंगे तीस, तीन सौ एक हो गया। तिरालीस गुणे बारह पूछा, नहीं आता है भाई, बारह का भी पहाड़ा किसी को नहीं आ रहा है, किसी को तैतालीस का भी नहीं आ रहा है, है ना। तो बारह तीन छत्तीस लिखा, बारह चौको अड़तालीस लिखा, सिंगल डिजिट यहां पे लिखेंगे, अड़तालीस प्लस तीन इक्यावन यहां पर आ जाएगा पांच सौ सोलह। आठ तीजा चौबीस, आठ नवा में बहत्तर, यहां से फिर सिंगल डिजिट इसको इसमें जोड़ लीजिए, चौहत्तर, सात सौ चौवालीस। सेम काम, छह तीन अट्ठारह लिखा, तीन नौवे में सत्ताईस लिखा, सिंगल डिजिट यहां लिखिए, इसको इसमें जोड़ दीजिए, अट्ठाईस आठ दो सौ अट्ठासी। अब मान लो यहां पे कुछ नहीं था, मान लो दस लिखा होता तो ये तो सिंपल से आ जाता कि चार सौ नब्बे हो जाता। इसको देखो नौ सत्ते तिरसठ, तीन यहाँ पे लिख लिया, नौ छक्के चौवन यहाँ पे लिख लिया, तो सिंगल डिजिट यहाँ पे लिखिए, चौवन में छह जोड़कर छह सौ तीन बन गया भाई आपके पास। इस पर बात कर लेते हैं, यहाँ पर जैसे ग्यारह लिखा तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ग्यारह छक्के छाछठ। अब बोले सर सात सिंगल डिजिट लिखनी है, इसको इसमें जोड़ दीजिए, छाछठ और सात मिलकर हो जाएगा तिहत्तर, सात सौ सैंतीस। इस तरीके से आपके पास कोई भी पहाड़ा हो एक से सौ तक, आप बड़ी आसानी से उसे याद कर सकते हैं, किसी को बता सकते हैं, क्वेश्चन के सोल्यूशन को भी उससे आराम से कर सकते हैं। इसी प्रकार के छोटे-छोटे और बेहतरीन चीजों के साथ मैं आपके सामने उपस्थित होता रहूंगा। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।